हाय एवरीवन, रिसेंटली मैंने व्हाट्सएप पे अपने स्टेटस में काफ़ी सारे सकुलेंट्स जो हैं वो अपलोड किए थे। तो मेरे WhatsApp status को देखकर मेरे साथ कार्यरत एक मैम ने मुझसे सकुलेंट्स की डिमांड की, तो मैंने फिर से एक पैकेट तैयार कर लिया। छोटे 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 पार्ट्स जो हैं सकुलेंट्स के वो कलेक्ट किए। तो मैं उनसे पूछ रही थी कि मुझे नेम बताओगे तो it would be easier कि मैं आपको कौन से plants दूँ, पर उनको नाम नहीं थे पता। वो बॉटनी वगैरह बिल्कुल भी नहीं पढ़ी हुई थी और बहुत ज़्यादा उनको पता भी नहीं था कि किस प्लांट का क्या नाम है। तो एक प्लांट जो उन्होंने मुझे बताया वो ये था होवॉर्थिया। तो welcome to happy gardening. आज सारे वही plants दिखा रही हूँ जो मैंने उन मैम को दिए हैं। आज 21 जून हो गई है और मैंने ये हवॉर्थिया क्योंकि मैंने पहचान लिया था जो वो बोल रही थी, तो ये हवॉर्थिया मेरे पास प्लांट काफ़ी पुराना है और इसमें रिसेंटली मैंने आपको फ्लावर्स भी दिखाए थे। छोटे छोटे वाइट कलर के फ्लावर्स आते हैं इस तरह जो स्टॉक निकलते हैं बीच में से। और ये जो प्लांट मैंने अपरूट किया है इसमें और चार बेबी plants हैं छोटे छोटे, मतलब वो भी आगे इसको मल्टीप्लाई कर सकती हैं। तो काफ़ी सारे plants जो हैं वो इसी तरह से मैं ऐसा ही बंच उनको गिफ्ट करने वाली हूँ। और फिर नेक्स्ट प्लांट है मेरे पास, ये दो कटिंग्स लगी हुई हैं, दोनों यूफोर्बिया की है। ये हमेशा ग्रीन रहते हैं, थोड़ा सा स्ट्रेस्ड हो तो जो राइट हैंड साइड वाला है वो कुछ इस तरह का हो जाता है, थोड़े बड़े पॉट में लगाएंगे और थोड़ा स्ट्रेस्ड हो तो लेमन सा कलर आ जाता है उसका। और जो लेफ़्ट हैंड साइड पे था वो कुछ कुछ इस तरह का हो जाता है। और ज़्यादा ही इसको स्ट्रेस में रखें, कम पानी दें, धूप में रखें तो पर्पलिश सा कलर उसके लीव्स में आना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट प्लांट सीडम, और ये लेमन कलर का होता है। ये वाला सीडम ग्राउंड कवर के रूप में बहुत अच्छा होता है। तो इसकी थोड़ी सी कटिंग्स मैं यहाँ से कलेक्ट करूँगी। और ये जो है ना मैंने ऐसे निकाल के किसी गमले में से यहाँ पे रखा था, तो ये पूरा पूरा बंच आ रहा है। तो थोड़ी सी इसकी स्टेम्स मैं यहाँ से कटिंग करके ले जाऊँगी और ये बहुत इजीली कटिंग से प्रोपेगेट हो जाता है। नेक्स्ट प्लांट था स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट भी उन्होंने स्पेशल मुझे कहा था कि ये स्पाइडर प्लांट आप लेकर आना, स्पेशली ये ग्रीन वाला तो नहीं बोला, जो कॉमन वाइट और ग्रीन वाली वैरायटी होती है उसके लिए उन्होंने मुझे कहा। लेकिन मेरे पास दो तीन तरह के स्पाइडर प्लांट हैं, तो मैं उन सभी के जो बेबी plants एंड में लगे हुए हैं, स्पाइडरेट के एंड में लगे हैं, उनको मैं यहाँ से कलेक्ट करके ले जाऊंगी। और होपफुली क्योंकि उनको शौक़ है तो वो इनको ही प्रोपेगेट कर पाएंगी। और एक ये वाइट वाला है, तो इसमें भी काफ़ी सारे बेबी plants लगे हुए हैं, तो इसमें से भी मैं बेबी plants कलेक्ट करके इसको भी ले जाऊँगी। एक ये तीसरी तरह का स्पाइडर प्लांट है, इसमें भी हल्का हल्का सा वाइट कलर होता है बाहर बाहर की साइड। सबसे पहले वाला ग्रीन था, दूसरे वाले में ग्रीन और वाइट, और इसमें भी बाहर बाहर की साइड वाइट की वाइट वाइट पत्तियाँ होती हैं। अभी आजकल ये झुलस रहा है, लेकिन ये थोड़ा अलग है उनसे, तो इसके बेबी plants भी मैंने रख लिए। एक जेड प्लांट की कटिंग्स थी, काफ़ी सारी मेरे पास पड़ी हुई, उनको मैं कुछ बनाना चाह रही थी, लेकिन मैं अब उनको ही दे दूँगी। और यहाँ पर मेरे पास अजवाइन का प्लांट लगा है, तो अजवाइन प्लांट की कटिंग भी बहुत ईजीली प्रोपिगेट हो जाती है गर्मियों में स्पेशली। तो सारे जो प्लांट आप देखेंगे ना, वो ऐसे हैं जो गर्मियों में बहुत ईजीली प्रोपिगेट हो जाते हैं, बहुत ईजीली लग जाते हैं। यहाँ पर लीनोफाइलम है, अक्सर जो लीनोफाइलम होता है उसको अगर हम छेड़छाड़ करें तो उसकी पत्तियाँ गिर जाती हैं। यहाँ पे देखो आप कितनी लंबी ब्रांच इसकी हो गई हुई, तो बास्केट में बहुत सुंदर लगता है ये। और इसके जो लीव्स हैं वो नीचे गिर रहे हैं, तो मैं उनको भी उठा रही हूँ। वैसे मैं उनको भी बता दूँगी कि ज़्यादा इसको छेड़छाड़ वाली जगह पे ना रखें, अदरवाइज़ इसके लीव्स गिरते रहते हैं। और ये भी एक तरह का सीडम है और ये काफ़ी ग्रो कर गया हुआ है। यहाँ से आपने पहले भी देखा होगा कि मैंने यहीं से कटिंग कर कर के और भी कई लोगों को यहाँ से कटिंग्स दी हैं, तो ये भी बहुत सुंदर लगता है। इसके बाद है ये स्ट्रिंग ऑफ बनानाज। उन्होंने एक्चुअली स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स मांगा था, हालांकि उनको नाम याद नहीं रह रहा था, तो मुझे पिक्चर्स दिखा रहे थे वो गूगल पे। तो ये मेरे पास एक्स्ट्रा लगी हुई थी, बहुत सारी कटिंग्स हैं यहाँ मैंने ग्रो की हुई, तो ये दे दूँगी। और इसके बाद यहाँ पे डेविल्स बैकबोन यहाँ लगा हुआ है, ये अच्छा है तो इसको मैं छेड़ूंगी नहीं। इसके साथ का एक और प्लांट है मेरे पास, वहाँ से इसकी मैं कटिंग्स कलेक्ट करके उनके जो पैकेट मैं उनका बना रही हूँ उस पैकेट में मैं डाल दूँगी। इसकी कटिंग भी आजकल बहुत बहुत इजीली ग्रो होगी। और इसमें से ना मिल्की लेटेक्स निकलता है, दूध जैसा निकलता है, तो ये बेहतर रहता है कि ऐसी जो कटिंग्स होती हैं उनको थोड़ी देर पड़ा रहने दें, तो गर्मियों में इसीलिए ये बहुत इजीली प्रोपिगेट हो जाती हैं। फिर मेरे पास बेबी सनरोज़ है, बेबी सनरोज़ भी उनके पास नहीं था, तो इसकी कटिंग्स भी आजकल बहुत आसानी से ग्रो होती हैं। तो दो तीन कटिंग मैं यहाँ से ले जाऊँगी। और ये बिल्कुल लश ग्रीन रहने वाला और पूरी गर्मियाँ फ्लावरिंग करने वाला एक प्लांट है। और पोर्चुलाका और पर्सलिन मेरे पास काफ़ी जगह पे लगे हुए हैं। ये भी कटिंग से आजकल बहुत इजीली प्रोपिगेट होते हैं। और बल्कि मैं तो सजेस्ट करूँगी कि अगर आपके पास ये प्लांट है या नहीं भी है तो आप इसको कहीं से भी कटिंग से ले आओ और फिर आप इसको मल्टीप्लाई कर कर के लगाइए और पूरे गमले को भरिए अच्छे से। तो अलग अलग कलर्स मेरे पास यहाँ हैं, सबकी मैं थोड़ी थोड़ी सी कटिंग्स कलेक्ट कर रही हूँ। इवन इनमें आप सीड्स भी देख रहे होंगे कि छोटे छोटे सीड्स भी लगे हुए हैं। तो अगर सीड्स भी उन्होंने बिखरा दिए ज़मीन पे तो सीड्स से भी ये प्लांट बहुत आराम से लग जाते हैं। और इसके सीड्स देखो आपको ब्लैक कलर के छोटे छोटे सीड्स नज़र आ रहे होंगे, कुछ तो हाथ लगाते ही झड़ जाते हैं ज़मीन पे। फिर मेरे पास ये बड़ा प्यारा सा कॉब वेब स्पाइडरवर्ट है, यहाँ तो खूबसूरत है, लेकिन मैंने उनको जो दिया है अपरूट करके प्लांट, वो यहाँ से कलेक्ट किए हैं। ये रूटेड हैं और ये थोड़ा सा बहुत ही मतलब केयरलेसली ग्रो किए हुए प्लांट है। यहाँ पे धूप बहुत पड़ती है तो आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन उतनी बेहतर नहीं है। बहुत ज़्यादा केयरलेसली ग्रो किए हुए ये plants हैं तो इनमें से दो कटिंग्स मैं यहाँ से ले जा रही हूँ तो ये भी मैं उनको गिफ्ट कर दूँगी। और इसके साथ ही आपको यहाँ पे नज़र आएगा जेली बीन्स का एक छोटा सा पॉट। अब आप देखो ये भी बिल्कुल वहीं पे पड़ा हुआ और ये भी केयरलेसली ग्रो किया हुआ है, लेकिन ये इन कंडीशंस में बहुत सुंदर लग रहा है। इसमें बहुत खूबसूरत कलर आया हुआ है, रेड और ग्रीन। इसको पानी डालना भूल जाती हूँ, डायरेक्ट सनलाइट इसके ऊपर पड़ती है काफ़ी टाइम तक और बहुत छोटे से शैलो पॉट में पड़ा हुआ है। लेकिन जहाँ से मैंने उनको प्लांट दिए हैं, ये बहुत ही पैम्पर्ड कंडीशंस में है, मतलब शेडेड एरिया है और पानी भी डल जाता है मेरे से, क्योंकि पानी डालने वाले जहाँ पे plants रखे हैं वहीं पर ये उन्हीं गमलों में लगा हुआ है। और आप देखो उतना सुंदर नहीं लग रहा है ये दिखने में। तो इसको ग्रो करना हो तो थोड़ा सा स्ट्रेस्ड कंडीशंस में इस प्लांट को, जेली बीन्स को रखना चाहिए। तो ये काफ़ी सारे plants हैं जो मैं उनको गिफ्ट करने वाली हूँ। बहुत सारे plants रखे हुए हैं, तो ये सारे plants उनको गिफ्ट करूँगी। होपफुली मुझे भी वापस गिफ्ट मिले plants, पर इस बार मुझे ऐसा लग नहीं रहा कि मुझे plants मिलेंगे वापस। उन्होंने सिर्फ मेरे से मांगे हैं और वो बिगनर गार्डनर हैं, पर फिर भी I am happy, more than happy to help someone. और खुशी मिलती है कि मेरी वजह से कोई व्यक्ति plants लगा रहा है और उसको plants मिल रहे हैं जो बहुत महंगे मिलते हैं नर्सरी में, और मैं उनको फ्री में प्रोवाइड करा रही हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे। आप इसी तरह से plants एक्सचेंज करिए, ख़रीदिए या कहीं से मांग कर लाइए, चोरी करके लगाइए, लेकिन plants लगाते रहिए। Happy gardening.